जी कैफ सेवन आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर हमारा सेवेंटी फाइव है, रिवीजन क्लास फोर है। इसमें हम जो चैप्टर थ्री हमारा मैनेजमेंट का, उसके सेकंड पार्ट की डिस्कशन करने जा रहे हैं। ठीक है, इसके कुछ कंसेप्ट्स की डिस्कशन हम प्रीवियस लेक्चर में कर चुके थे और कल आपका टर्म टेस्ट था, इस वजह से कल की क्लास नहीं हुई। आज हम इसका पार्ट टू को कंक्लूड कर रहे हैं। पार्ट टू में मैनेजमेंट के टॉपिक को जो कंसेप्ट आज हमने स्टडी करने हैं उनमें एक अहम कंसेप्ट है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। ठीक है, non executive director, executive director हमें पता है क्या है, ऐसा डायरेक्टर जो कंपनी का एम्प्लॉय भी है, वो फुल टाइम मैनेजमेंट में भी इन्वॉल्व होता है। और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है? जो कि कंपनी की मैनेजमेंट में इन्वॉल्व नहीं है, कंपनी का एम्प्लॉय नहीं है, अपना फुल टाइम कंपनी को डिवोट नहीं करता। ठीक है, और कंपनी को आउटसाइड पॉइंट ऑफ व्यू देता है, इंडिपेंडेंट पॉइंट, यानी डिसीजन मेकिंग में वो एक इंडिपेंडेंट पॉइंट ऑफ व्यू देता है। यूं समझ लीजिए कि ये एक ऐसा बंदा है जो उस कश्ती में सवार नहीं है लेकिन उस काम का एक्सपर्ट है। ठीक है, कंपनी का एम्प्लॉय नहीं है। डायरेक्टर्स में असल में जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है ना, इसमें लॉ बहुत कंसर्न होता है कि एक बैलेंस रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए हर बंदे की। इसमें कुछ ऐसे लोग भी होने चाहिए जो शेयर होल्डर्स हैं, इसमें कुछ ऐसे लोग भी होने चाहिए जो शेयर होल्डर्स नहीं, एम्प्लॉय हैं फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का ये कंसेप्ट है। इसमें कुछ ऐसे लोग भी होने चाहिए जो टोटली इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट और नॉन एग्जीक्यूटिव, ऐसे जो एम्प्लॉयज नहीं है। इससे basically balance point of view मिलता है, यानी जिन लोगों का इंटरेस्ट है वो भी डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व है और जिन लोगों का इंटरेस्ट नहीं है वो भी डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व है, ताकि एक आउटसाइड व्यू जो है वो डिसीजन मेकिंग में, पॉलिसी मेकिंग में आ सके। तो इसीलिए दो टर्म्स लॉ बताता है, एक नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। इन दोनों में फर्क है, लेकिन दोनों में सिमिलैरिटी क्या है? इन दोनों का ताल्लुक कंपनी की मैनेजमेंट से नहीं होता। ठीक है, नॉन एग्जीक्यूटिव ऐसा है जिसका मैनेजमेंट से ताल्लुक नहीं है, हाँ, लेकिन उसका घूम फिर के इनडायरेक्टली रिलेटिव्स के थ्रू या किसी एसोसिएटेड कंपनी के थ्रू शायद रिलेशनशिप हो सकता है। लेकिन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ऐसा पर्सन होता है जिसका किसी भी एंगल से, किसी भी एंगल से कंपनी से कोई ताल्लुक नहीं है। हमने देखा होगा कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का जो क्राइटेरिया है उसको लाने दो तरह से बताया, एलिजिबिलिटी और इनएलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी में तो हमें बताता है कि ग्रेजुएट होना चाहिए प्लस किसी प्रोफेशनल बॉडी का मेंबर होना चाहिए, जैसे आई कैप, आई सी एम ए वगैरह, और फाइव इयर्स एक्सपीरियंस हो। और अगर उसके पास क्वालिफिकेशन नहीं है, सिर्फ एक्सपीरियंस, तो फिर एक्सपीरियंस उन्होंने बढ़ा दिया, और फिर क्या एक्सपीरियंस फिफ्टीन इयर्स होना चाहिए। लेकिन अगर आप इनएलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ जाए ना, तो वो आपको बहुत से ऐसे रिलेशनशिप जो कंपनी के साथ डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी भी पर्सन के हो सकते हैं उनको मेंशन करता है कि ये पर्सन जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट होने जा रहा है, इसका कंपनी के साथ किसी किस्म का भी तो कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए, कोई मैनेजेरियल ताल्लुक भी रिलेशनशिप भी नहीं होना चाहिए, कोई फाइनेंशियल रिलेशनशिप भी नहीं होना चाहिए, वो बेनिफिशियल शेयर होल्डर भी नहीं होना चाहिए, उसका कंपनी से भी ताल्लुक नहीं होना चाहिए, इसकी एसोसिएटेड कंपनी से भी ताल्लुक नहीं होना चाहिए। यानी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए बड़ा स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया है। नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के लिए इतना स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं है, उसके लिए सिर्फ एक ही रूल है, मेन बात एक ही है नॉन एग्जीक्यूटिव कि वो कंपनी की मैनेजमेंट में पार्टिसिपेशन ना करता हो। जो उसने तीन चार पॉइंट बताए ना नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने, अगर आप उनकी समरी देखें ना उनको, तो आपको एक ही बात समझ में आएगी कि वो कह रहा है कंपनी के साथ इसका मैनेजमेंट में ताल्लुक ना हो। लेकिन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए क्राइटेरिया बहुत स्ट्रिक्ट है। इसका मतलब ये हुआ कि जो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है ये आगे फर्दर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता। यानी ऐसा नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो मजीद कंडीशंस भी फुलफिल करता है, जो शेयर होल्डिंग की कंडीशंस भी फुलफिल करता है, जो एसोसिएटेड कंपनी से सेपरेशन की कंडीशन भी फुलफिल करता है, वो फिर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी हो जाएगा। ठीक है, एक लाइन बड़ी अहम छोटी सी लाइन है लेकिन कंसेप्चुअल अहम है। ला एक जगह पे कहता है कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कभी भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं हो सकता। ये बात समझ आई आपको? हाँ, non executive director independent director हो सकता है, एग्जीक्यूटिव नहीं हो सकता। क्यों एग्जीक्यूटिव क्यों नहीं हो सकता? तो मैनेजमेंट में हिस्सा ले रहा है, हिस्सा ले रहा है। ठीक है, अच्छा ये तो है प्रैक्टिकली रीजनिंग जस्टिफिकेशन कि क्यों इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को इंकरेज किया जाता है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में, खासतौर पे लिस्टेड कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। लेकिन उसका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम पढ़े तो हमारे लिए क्या अहम है? एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्राइटेरिया हमारे लिए अहम है और हमें कोई ना कोई वो सिचुएशन दे के कह सकता है बताओ ये पर्सन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट हो सकता है कि नहीं हो सकता। अब आप मुझे बताइए, एक सब्सिडरी कंपनी का सीईओ, सब्सिडरी कंपनी का सीईओ इस होल्डिंग कंपनी का इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट हो सकता है कि नहीं? मुझे आपने बताना है किस कंडीशन में लिखा हुआ है, किस कंडीशन में लिखा हुआ है। चीफ एग्जीक्यूटिवशिप उसने सब्सिडरी कंपनी की छोड़ दी है, अब नहीं है, दो महीने पहले छोड़ दी उसने।
In last three years
क्या लास्ट ईयर्स में कौन नहीं हो सकता?
Chief Executive
Chief executive, chief executive of company और its subsidiary company, subsidiary company, subsidiary लिखा है कि एसोसिएटेड लिखा है?
of the company.
एसोसिएटेड लिखा है, हाँ, लेकिन एसोसिएटेड में चूंकि सब्सिडरी भी आ जाती, लेकिन फिर भी हमने एग्जाम में लिखते हुए पहले लीगल प्रोविजन को एसोसिएटेड कंपनी लिखना है, क्योंकि एसोसिएटेड में सब्सिडरी में फर्क है। हमने पढ़ा हुआ सब्सिडरी हो चैप्टर वन में पढ़ा था, एसोसिएटेड जाके हमने चैप्टर सिक्स सेवन में शायद किसी चैप्टर में पढ़ा था।
तो एग्जाम में इसमें आपसे रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन भी पूछ सकता है, ये अहम कंसेप्ट है, रिप्रोडक्शन का भी पूछ सकता है, और मोस्ट प्रोबेबली वो एक छोटी सी केस स्टडी बना देगा जिसमें से किसी भी कंडीशन की वायलेशन हो रही होगी और आपसे कहेगा बताओ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट हो सकता है कि नहीं। और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नॉर्मली स्टूडेंट्स के लिए ना थोड़ा सा डिफिकल्ट साबित होता है। उन्होंने डायरेक्टर्स का क्राइटेरिया याद किया होता है और डायरेक्टर्स के क्राइटेरिया को इधर फिट कर देते हैं। तो आपने डायरेक्टर्स का और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का क्राइटेरिया अलग अलग रखना है। और मेरी गट फीलिंग है ये कि वो आपसे ये कंसेप्ट टेस्ट करेगा, ठीक है। डायरेक्टर का या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर दोनों में से एक तो लाजमी करेगा ना। ये क्लियर हो गया इसको हमने। जी जी हाँ, एसोसिएटेड कंपनी लाजमी नहीं है, बिल्कुल सब्सिडी। आपने एग्जाम में वर्ड्स एसोसिएटेड लिखना है रेलिवेंट लीगल प्रोविजन लिखते हुए कि जो किसी एसोसिएटेड कंपनी के पीछे थी, और फिर नीचे लिखना है चूंकि सब्सिडरी कंपनी भी एसोसिएटेड में ही आती है इसीलिए ये लीगल प्रोविजन इस पे भी अप्लाई होगी, और चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंट नहीं हो सकता इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ठीक है। आपने इस तरीके से लिखना, आपका, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, सब्सिडरी एसोसिएटेड एक नहीं है, एसोसिएटेड में और भी आ सकती है, ठीक है। तो हम केस में देखेंगे कि उसने कौन सी टाइप ऑफ कंपनी बताई है, क्या वो एसोसिएटेड की डेफिनेशन पे पूरा उतरती है, उतरती है तो उसकी डिस्क्वालिफिकेशन राइज हो जाएगी। ये बात समझ आ गई। ये एक ये इनएलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का ये मैंने आपको बता दिया, इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद मैनर ऑफ अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट कैसे होगी। अच्छा, इसमें सिलेक्शन भी है, इलेक्शन भी है। नॉर्मली डायरेक्टर्स में इलेक्शन होता है, इलेक्शन समझते हैं ना, डायरेक्टर्स का इलेक्शन होता है, लेकिन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की पहले सिलेक्शन होगी, यानी कौन बंदे हैं जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की पोस्ट के लिए एलिजिबल है और कैसे उनका प्रोसेस क्या होगा, ठीक है। इलेक्शन में कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, होंगे उनका भी शायद उसने लिखा हुआ है कि इनका भी इलेक्शन का तरीकाकार वही होगा जो नॉर्मल डायरेक्टर्स का है, लेकिन उससे पहले इनकी सिलेक्शन कैसे होगी, क्योंकि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन है जिसका कंपनी के साथ कोई ताल्लुक ही ना हो। मुझे बताइए कि डायरेक्टर ये कह सकता है यार ये मेरा भाई है, ये मेरे वालिद है, इनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, इसका मतलब है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर वो होगा जिसका इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो कहां से ढूंढेंगे ऐसा बंदा जिसके साथ हमारा कोई ताल्लुक भी नहीं है और जो ये क्राइटेरिया भी पूरा करता हो। हमें अपने इर्द गिर्द के लोगों का तो पता होगा ना, यार ये पढ़ा लिखा बंदा, ये कंपिटेंट अकलमंद आदमी है, इसको ये जॉब दे देते हैं, अपने इर्द गिर्द के लोगों का पता होगा। लेकिन हमारे इर्द गिर्द के लोग तो ऑटोमेटिकली डिस्क्वालीफाइड हो गए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की अपॉइंटमेंट के लिए, तो फिर कहां से ऐसा बंदा उठाएं? इसके लिए कमीशन ने एक इंस्टीट्यूट बनाया है, ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, जो अपनी वेबसाइट पे डाटा बैंक मेंटेन करती है। ये जिस तरह आपके अब शायद लेक्चर के दौरान में बताया था, रोजी डॉट कॉम वगैरह की वेबसाइट्स होती है ना, जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज के लिए एक आपस में एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है कि दोनों मिले, उसमें एम्प्लॉयज अपने सीवी अपलोड करते हैं, एम्प्लॉयर अपना क्राइटेरिया डालते हैं कि कौन सा क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस का बंदा चाहिए, शॉर्ट लिस्टिंग होती है, उनको अप्रोच कर लिया जाता है। इसी तरह का एक वेबसाइट मेंटेन की जाएगी, उस पर डाटा बैंक बनाया जाएगा।
ये कौन बनाएगा?
हाँ, वेबसाइट कौन बनाएगा? इंस्टीट्यूट। लेकिन इसके ऊपर अपलोड कौन करेगा सीवीज? ये इंडिविजुअल्स। हर वो इंडिविजुअल जो ये क्राइटेरिया पूरा करता है वो इवैल्यूएट करेगा, ठीक है, अपने आप को, और फिर बताएगा कि मैं किस किस कंपनी के लिए विलिंग हूं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट होने के लिए, ठीक है। ये उस इंडिविजुअल ने इवैल्यूएट करना है कि मैं क्राइटेरिया मीट कर रहा हूं कि नहीं कर रहा, और अपनी सीवी अपलोड कर देगा वेबसाइट पे। फिर डिफरेंट कंपनीज ने सब्सक्रिप्शन ली होती है इसकी, वो इस वेबसाइट को एक्सेस करके देखती हैं कि कौन-कौन से लोग ऐसे हैं जो कि हमारी कंपनी का इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनने के लिए विलिंग है, उनकी शॉर्ट लिस्टिंग कर ली जाती है और फिर उनको अप्रोच कर लिया जाता है और डायरेक्टर बोर्ड इलेक्शन होता है, उसमें उनको अपॉइंट कर दिया जाता है।
उनको बोर्ड ही सिलेक्ट कर।
लेकिन इसमें अच्छा, इसमें सिलेक्शन मतलब डायरेक्टर्स करेंगे, ठीक है, यानी कंपनी के बिहाफ पे डायरेक्टर या कंपनी सेक्रेटरी शॉर्ट लिस्टिंग करके कुछ को नॉमिनेट कर देगा और फिर उनको उनमें से इलेक्शन वाले दिन उनमें से किसी को, एक या दो को, जितने डायरेक्टर जितनी भी तादाद लाने बताई है उनको अपॉइंट कर लिया जाएगा। लेकिन इसमें अहम चीज ये है, ड्यूटी, इसका मतलब ये हुआ ये जो वेबसाइट डाटा बैंक मेंटेन कर रहा है इंस्टीट्यूट, इंडिविजुअल ने सीवी अपलोड किया, कंपनीज ने उसमें सिलेक्शन की, लेकिन क्वेश्चन ये है कि सीवी की एक्यूरेसी को इंश्योर करने का कौन रिस्पॉन्सिबल है? ये इंस्टीट्यूट रिस्पॉन्सिबल नहीं है। इंस्टीट्यूट कहता है भाई मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल, वो है प्लेटफॉर्म। जैसे अगर कोई आप ओ एल एक्स पे एक खराब मोबाइल जो है उसको अपलोड करके सेल कर देते हैं, ओ एल एक्स रिस्पॉन्सिबल है क्या? नहीं, वो कहता है भाई बायर्स को कि आप अपनी तसल्ली करके फिर आपने प्रोडक्ट खरीदनी है। उसी तरह सीवीज की एक्यूरेसी को इंस्टीट्यूट कंफर्म नहीं करेगा, वो कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि फाइनल अपॉइंटमेंट से पहले डायरेक्टर्स को अपॉइंट करने से पहले उनकी एक्यूरेसी को चेक कर लें।
नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा, ये तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर से रिलेटेड डिस्कशन और इसमें सबसे अहम चीज आपको क्या बताई, इनएलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। नेक्स्ट इंडेमनिफिकेशन या प्रोटेक्शन। इंडेमनिफिकेशन का मतलब क्या होता है? किसी का कोई नुकसान हुआ वो भरना, या किसी को प्रोटेक्ट करना नुकसान से। इंडेमनिफिकेशन, क्या कंपनी किसी भी अपने ऑफिसर को कोई इलीगल काम करने को कहे और ये कहे अगर इस इलीगल काम करने से आपको कोई नुकसान हुआ तो उसको मैं कंपनसेट करूंगी, ये एग्रीमेंट वैलिड है? इंडेमनिफिकेशन वैलिड नहीं है, ठीक है। इलीगल काम किया तो वो पर्सन खुद रिस्पॉन्सिबल होगा, क्योंकि इलीगल काम आपने शायद बिजनेस होगा, कोई भी इलीगल काम करने का एग्रीमेंट वो ऑटोमेटिकली वॉइड होता है। यहां पे वही बता रहा है कि अगर कंपनी एक्ट के अगेंस्ट चलने की कोई, जैसे डिविडेंड की एग्जांपल देता है वो, आपने डिविडेंड की पेमेंट करनी है विद इन प्रेस्क्राइब टाइम, अगर सीएफओ कहे यार पैसे हमारे पास कम है, सीईओ से ये कहे पैसे हमारे पास कम है, आप डिविडेंड की पेमेंट को डिले कर दें, अगर आपको सजा मिली पेनल्टी, कितनी पेनल्टी थी? फाइव मिलियन थी या फाइव हंड्रेड थाउजेंड था? फाइव मिलियन। अगर आपको पेनल्टी इंपोज हुई तो हम पे करेंगे, आपको कंपनसेट करेंगे। ये एग्रीमेंट वॉइड है क्योंकि इलीगल है। प्रोटेक्शन, अगर डायरेक्टर्स किसी फ्रॉड में इन्वॉल्व हों उन्हें सजा मिलनी चाहिए कि नहीं?
यस
अच्छा, थ्योरेटिकली आपने ठीक जवाब दिया, प्रैक्टिकली बताइए।
नहीं होता कब
बारह डायरेक्टर्स हैं, चार ने फ्रॉड किया, आठ को पता ही नहीं है,
तो उन्हें सारों को पकड़ना चाहिए।
सारों को पकड़ना चाहिए क्योंकि उन्हें पता नहीं है, लेकिन फिर भी पता होना चाहिए था, पता होना चाहिए, पता क्यों नहीं है?
गलती तो उनकी नहीं है।
हाँ, लेकिन पता तो काम तो नेग्लिजेंस तो उनकी है ना, गलती नहीं है, नेग्लिजेंस तो है ना। लेकिन लॉ ने कहा हम दो तरह के डायरेक्टर्स को कुछ नहीं कहेंगे, उनको छोड़ देंगे, उनको पता नहीं भी है ना, उनको छोड़ दे। वो कौन है वाला? नॉन एग्जीक्यूटिव प्लस इंडिपेंडेंट। चूंकि इंडिपेंडेंट भी नॉन एग्जीक्यूटिव की फर्दर आगे कैटेगरी है, इसीलिए उसने बुक में नॉन एग्जीक्यूटिव का सिर्फ वर्ड यूज किया है, वरना दोनों कवर होते हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को प्रोटेक्शन हासिल है कि अगर किसी किस्म का कोई फ्रॉड वगैरह सामने आता है, अगर वो क्लियरली खुद उसमें इन्वॉल्व नहीं है या खुद उनकी अप्रूवल से नहीं हुआ, तो फिर इनको कुछ नहीं कहा जाएगा, प्रोटेक्शन है। यानी ये इस चीज की प्ली, इस चीज का बेनिफिट ले सकते हैं, सर हमें तो पता ही नहीं था। लॉ कहेगा वाकई आपको पता होना भी नहीं चाहिए था। क्यों नहीं पता होना चाहिए था? आपका कंपनी की डे टू डे मैनेजमेंट से ताल्लुक ही नहीं है। लेकिन अगर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कहे सर मुझे पता नहीं था, उस पर पता होना चाहिए था, सारा दिन तुम मैनेजमेंट में रहते हो, ठीक है, साल साल से फ्रॉड हो रहा है, तुम्हें पता क्यों नहीं? ये फर्क समझ आ रहा है आपको आर्गुमेंट का? नॉन एग्जीक्यूटिव या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को कोई फ्रॉड वगैरह के केस में प्रोटेक्शन हासिल है, क्योंकि ये एज्यूम किया जाता है इन्हें कंपनी के डिटेल मैटर्स का नहीं पता, लेकिन जो दूसरे डायरेक्टर्स होंगे उनको पता होना चाहिए था। इसीलिए अगर कोई भी फ्रॉड वगैरह सामने आता है उनको सजा मिलेगी, इनको नहीं मिलेगी। हाँ, अनलेस लॉ ये कहते हैं, इसका ये मतलब ही नहीं इनको सात खून माफ हो गए। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है लेकिन फिर भी इसकी अप्रूवल के साथ, इसकी रजामंदी के साथ, इसके मशवरे के साथ कोई फ्रॉड होता है फिर इसको पकड़ेंगे, वरना नहीं। <clears throat> नॉर्मल हालात में नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को प्रोटेक्शन हासिल है। ये बात समझ आ गई। आगे चलते हैं। डिस्क्लोजर ऑफ डायरेक्टर, ICAP का फेवरेट, ये भी ICAP का फेवरेट है। ये सिलेबस में रिसेंटली ऐड हुआ, पहले भी एक जमाने में ऐड होता था, ऐड हुआ है। तो चूंकि चेंज इन सिलेबस है इस वजह से अहम है, ये फ्यूचर को सामने रखते हुए अहम है, क्या आ सकता है। और ये पास ये बताता है कि ICAP अक्सर बेशतर इसमें से क्वेश्चन टच करता रहता है। डिस्क्लोजर ऑफ डायरेक्टर्स इंटरेस्ट क्या कहना चाह रहा है, किस कंपनी में डिस्क्लोजर होना जरूरी है, लिस्टेड में कि प्राइवेट में? पब्लिक में। पब्लिक में भूल गए। अच्छा चलिए खैर आपकी बात ठीक मान लेते हैं क्योंकि लिस्टेड भी टाइप पब्लिक, तो गलत बात आपने नहीं की। लिस्टेड कंपनी में डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड है, लेकिन पब्लिक अनलिस्टेड में भी डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड। डिस्क्लोजर अगर डायरेक्टर का किसी कॉन्ट्रैक्ट में इंटरेस्ट है, आपने अगर BusinessLaw, BusinessLaw पढ़ा हुआ आपने, चले नहीं पढ़ा कोई बात, उसमें भी एक इस तरह की प्रोविजन थी पार्टनरशिप के हवाले से कि अगर किसी पार्टनर का किसी ट्रांजैक्शन में इंटरेस्ट है ना तो उसकी ड्यूटी है फुली डिस्क्लोज करे, छुप छुपा के सीक्रेट प्रॉफिट अगर कोई पार्टनर अर्न करता है वो रीपे करेगा। उसी तरह से डायरेक्टर चूंकि कंपनी को चला रहे हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अगर कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्हें फायदा पहुंच रहा हो, डायरेक्टली से क्या मुराद खुद, इनडायरेक्टली से क्या मुराद थ्रू रिलेटिव्स, रिश्तेदार, स्पाउस, चाइल्ड वगैरह, अगर उनका इनडायरेक्ट इसमें इंटरेस्ट हो तो याद रखिए इन्होंने इनको डिस्क्लोज करना डायरेक्टर ने कि भाई मैं फायदा, क्योंकि देखिए डायरेक्टर को डायरेक्टर की, आप खुद बताएं प्राइम मिनिस्टर है उसको कोई बिजनेस करना चाहिए, स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से, एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहा हूं, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं।
करना चाहिए।
नहीं करना चाहिए।
क्या किसी पॉलिटिशियन को, लॉ मेकिंग पर्सन को अपना पर्सनल बिजनेस, इसका जवाब है नहीं करना चाहिए, क्योंकि रिस्क है कि वो ऐसे लॉज इंप्लीमेंट करेगा जिससे उसका फायदा होगा। वो हो सकता है जब ये डिसाइड करे अच्छा किस इंडस्ट्री को मैंने एग्जेम्पशन देनी है टैक्स से, तो बजाय ये कि वो इंडिपेंडेंट न्यूट्रल एनालिसिस करे, वो हो सकता है उस इंडस्ट्री को एग्जेम्पशन दे दे जिसमें उसका अपना भी स्टेक है। तो असूली तौर पे ये कहते हैं सेपरेट होना चाहिए। एग्जैक्टली उसी तरह डायरेक्टर्स की पोजीशन भी इसी तरह की है। डायरेक्टर्स को भी सिर्फ कंपनी के डायरेक्टर के तौर पे काम करना चाहिए ना, अपना अलग से बिजनेस तो नहीं करना चाहिए। चलें अगर फर्ज करें कर भी रहे हैं, तो उस बिजनेस को इस बिजनेस से कोई फायदा तो नहीं होना चाहिए, और अगर कोई फायदा है तो डिस्क्लोज होना चाहिए। कंसेप्ट ये है पीछे कि ये अपनी पोजीशन से कोई जाती माली मुफाद हासिल ना कर रहे हो, अगर कर रहे हैं तो डिस्क्लोज करें उसको, या तो दूसरे डायरेक्टर्स अप्रूव करेंगे, और अगर ये इशू बड़ा ज्यादा है यानी मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स इन्वॉल्व है तो फिर जनरल मीटिंग में अप्रूवल के लिए जाएगा। यही वो कह रहा है। रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर पब्लिक कंपनी के डायरेक्टर्स की कि अगर उसका डायरेक्टली या इनडायरेक्ट, इनडायरेक्टली का लफ्ज समझ आ रहा है ना आपको, पब्लिक कंपनी और इनडायरेक्टली, उसका किसी कॉन्ट्रैक्ट में इंटरेस्ट है वो डिस्क्लोज करे। अब इसमें क्वेश्चन ये अराइज होता है कि डिस्क्लोजर कब हो। एक होता है प्री डिस्क्लोजर, एक होता है पोस्ट डिस्क्लोजर। प्री डिस्क्लोजर का मतलब क्या है? ट्रांजैक्शन फाइनल होने से पहले डिस्क्लोज करना। एक होता है पोस्ट डिस्क्लोजर, बाद में। अगर कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है जिसके लिए बोर्ड की अप्रूवल की जरूरत है, यानी कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है जो हमने वो लिस्ट पढ़ी थी ना बारह वाली, याद है पावर्स ऑफ बोर्ड,
Yes sir.
अगर बोर्ड की अप्रूवल की जरूरत है तो आपको ट्रांजैक्शन से पहले डिस्क्लोज करना पड़ेगा। और अगर वो ट्रांजैक्शन में इंटरेस्टेड तो है लेकिन बोर्ड अप्रूवल की जरूरत नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल हमने क्या पढ़ा था कि फिक्स एसेट्स अगर खरीदना है तो कितने का खरीदा जा सकता, डायरेक्टर के पास कितने है, एक्सीडिंग सर्टन अमाउंट, वो वन मिलियन की अमाउंट थी। वन मिलियन से ऊपर का अगर फिक्स एसेट खरीदना है बोर्ड की अप्रूवल की जरूरत है, एग्री करते हैं? और वन मिलियन से कम का है, अगर डायरेक्टर, अगर डायरेक्टर एसेट खरीद रहे हैं अपने भाई की, अपने वाइफ के बिजनेस से छह लाख का, बोर्ड की मीटिंग की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। अच्छा, डिस्क्लोज इस सूरत में भी करना है, लेकिन ट्रांजैक्शन के बाद, सेल परचेज होने के बाद डिस्क्लोज कर दें। लेकिन अगर एसेट खरीद रहे हैं बारह लाख का, अब बोर्ड की अप्रूवल की जरूरत है, इसका मतलब है बोर्ड को अप्रूव करते हुए उनके माइंड में यह बात होनी चाहिए कि नहीं कि इसका इंटरेस्ट है। अब की बार डिस्क्लोजर कब देना, डिस्क्लोजर पहले देना, पहले देना। ये बात समझ आ गई, पहले और बाद वाले। अब पहले वाले में मजीद दो केस है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंटरेस्ट पहले होता है, ट्रांजैक्शन बाद में एंड। बाज़ औक़ात ऐसा होता है ट्रांजैक्शन पहले, इंटरेस्ट बाद में। फॉर एग्जाम्पल, पहले ही स्पाउस थे, उसकी कंपनी थी, उससे एसेट खरीदने लगे। अब डिस्क्लोजर कब देना है? फर्स्ट मीटिंग जिसमें यह मैटर डिस्कस होगा। अब जरा गौर से सुनिएगा, डायरेक्टर्स ने एक पर्सन को कहा जाओ भाई तुम उस कंपनी से जरा डीलिंग करो, हमने सामान खरीदना है अच्छा खासा। वो उधर डीलिंग करने गया, वो डीलिंग अच्छी हो गई और उसकी कंपनी का डायरेक्टर से उसकी शादी हो गई। अब डिस्कस, डिस्कस, देखिए फर्स्ट टाइम डिस्कस हो चुका है कॉन्ट्रैक्ट, अभी अप्रूव नहीं हुआ। फर्स्ट टाइम डिस्कस हुआ था तो उसको भेजा था ना डीलिंग करने के लिए, अभी अप्रूव नहीं हुआ, अब उसने कब डिस्क्लोजर देना है?
दूसरी बार रिपीटिंग
हाँ, very next meeting after he became interested, very next meeting, ठीक है। इसमें लॉ ने देखिए आपने स्ट्रक्चर ज़हन में रखना है, टाइमिंग ऑफ डिस्क्लोजर कब, कुछ कॉन्ट्रैक्ट है जिनका प्री डिस्क्लोजर है, कुछ है अक्सर का प्री डिस्क्लोजर है, कुछ का पोस्ट है। प्री और पोस्ट समझ आ गया ना आपको। प्री में भी आगे दो टाइप्स है, एक अगर वो फर्स्ट टाइम जब मैटर डिस्कस हो रहा था तब इंटरेस्टेड था, यानी ऑलरेडी, और दूसरा जब फर्स्ट टाइम डिस्कशन हो गई उस कॉन्ट्रैक्ट, उस टाइम पे इंटरेस्टेड नहीं था, बाद में इंटरेस्टेड हो, तो उस वक्त भी उसके डिस्क्लोजर की जिम्मेदारी। ये टाइमिंग क्लियर हो गया। टाइमिंग इसमें हमें टाइमिंग में स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। प्रोहिबिशन वो क्या करेगा, डिस्क्लोज कर दिया, इसके बाद क्या करेगा? अगर तो लिस्टेड कंपनी है तो मीटिंग में,
मीटिंग में ही उसे बैठना
और अगर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है
उस डिस्कशन में
उस डिस्कशन में उस मैटर से रिलेटेड पार्टिसिपेट नहीं करेगा, कोरम का हिस्सा नहीं समझा जाएगा, वोट नहीं कास्ट करेगा। अगर वोट कास्ट करेगा उसका वोट जीरो वाइड समझा जाएगा। एक्सेप्शन ऑफ प्रोहिबिशन, दो एक्सेप्शन हैं, प्राइवेट कंपनी और indemnity. Contract of indemnity, contract of indemnity आप एग्जांपल्स कहते होते थे सर, बताइए इसका क्या मतलब याद है ना कि लोन लिया हो, डायरेक्टर को अपनी जेब से पे करना पड़ गया हो, अब उसको रीपे करना है लोन, डायरेक्टर ने कंपनी की गारंटी दी, कंपनी ने लोन पे नहीं किया, डायरेक्टर को अपनी जेब से लोन पे करना पड़ा।
यस सर। लेकिन ये भी बोर्ड के दूसरे डायरेक्टर के इल्म में होना चाहिए।
हाँ जी, दूसरे इनके इल्म में होना चाहिए। और एक प्राइवेट, प्राइवेट कंपनी आपको पता है, प्राइवेट कंपनी के ऊपर ये रूल अप्लाई, वो तो हमें पहले ही पता चल गया था रिस्पॉन्सिबिलिटी में जब हमने लफ्ज पब्लिक कंपनी बोला था। पब्लिक कंपनी का मतलब यही है, प्राइवेट कंपनी में रूल अप्लाई नहीं होगा।
लेकिन सर अगर वो सब्सिडी होगी तो होगा, प्राइवेट कंपनी के लिए
प्राइवेट कंपनी है,
हाँ वो सब्सिडी,
पब्लिक कंपनी अगर पब्लिक की
हाँ, अगर वो पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है, ठीक है, ठीक है, उस सूरत में लिखा हुआ ना, हो सकता है, तो ठीक है। जनरल नोटिस क्या होता है?
हाँ ओवरऑल कर दिया जो साल।
ओवरऑल सर ये कंपनी है, इसमें मैं इंटरेस्टेड हूँ, मेरे स्पाउस इसके चीफ एग्जीक्यूटिव है, इसके साथ जो भी ट्रांजैक्शन होगी मैं उसमें इंटरेस्टेड हूँ,
दूसरी कंपनी
बिल्कुल जिस जितनी भी कंपनीज में इंटरेस्ट है। चीफ एग्जीक्यूटिव अब हम डायरेक्टर वाला पोर्शन खत्म, चीफ एग्जीक्यूटिव कौन बन सकता है चीफ एग्जीक्यूटिव? कोई भी। डायरेक्टर होना लाजमी है, शेयर होल्डर होना लाजमी है, एम्प्लॉय होना लाजमी है, कोई भी कर सकता है। हाँ, अगर ऑलरेडी डायरेक्टर नहीं था तो जब उसे अपॉइंट किया जाएगा डीम्ड डायरेक्टर, वो यानी डीम्ड डायरेक्टर का मतलब क्या, उसके ऊपर डायरेक्टर वाली कंडीशन ही लगेंगी। आपको याद है एक चीफ एग्जीक्यूटिव में था शायद किसी केस स्टडी में, उसने कहा था स्पाउस स्टॉक एक्सचेंज में ब्रोकर है, तो हम बताइए डिस्क्वालीफाइड होता है कि नहीं चीफ एग्जीक्यूटिव? लिस्टेड कंपनी थी, लेकिन ये डिस्क्वालिफिकेशन तो डायरेक्टर्स के लिए थी, ये तो चीफ एग्जीक्यूटिव है, चीफ एग्जीक्यूटिव डीम्ड डायरेक्टर है। इनएलिजिबिलिटी जो डायरेक्टर्स का था सेम। रिस्ट्रिक्शन क्या है? चीफ एग्जीक्यूटिव और स्पाउस और minor child
Cannot be engaged competitive business.
not to engage in competing business, public company के लिए। इस रिस्ट्रिक्शन को और इसको डिस्क्लोजर ऑफ पब्लिक सेपरेट रखना है। ये डायरेक्टर है, ये कंपीटिंग बिजनेस है, ये प्रोविजन कंपीटिंग बिजनेस के लिए है, ये हर तरह के इंटरेस्ट के लिए है। ये चीफ एग्जीक्यूटिव पे अप्लाई हो रही है, सिर्फ डायरेक्टर्स पे नहीं है, डायरेक्टर्स पे अप्लाई हो रही है। भाई बात समझ आ रही है?
सर अगर वो अगर वो इंटरेस्ट है कि किसी भी बिजनेस में वो कंपनी
चीफ एग्जीक्यूटिव का अगर चीफ एग्जीक्यूटिव कंपीटिंग बिजनेस में नहीं है लेकिन किसी ट्रांजैक्शन में इंटरेस्ट है उसका, बताइए उस पर ये रिक्वायरमेंट अप्लाई होगी कि नहीं? अभी पता चल जाए केस स्टडी सब होगी, क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव डीम्ड डायरेक्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव के ऊपर ये भी रिक्वायरमेंट अप्लाई होगी, ये भी होगी, डायरेक्टर्स के ऊपर सिर्फ यही होगी, ये नहीं होगी।
होगी ना।
ये फर्क ज़हन में रखना है कंपीटिंग बिजनेस और इंटरेस्ट केस स्टडी में, ताकि आपको रेलिवेंट कंसेप्ट पता हो, वही प्रोविजन अप्लाई करें, इसमें मिक्स नहीं करना। जिस तरह आपको बताया था ना, वो नॉर्मल डायरेक्टर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को मिक्स कर देते हैं, उसी तरह बाज़ का स्टूडेंट्स ये चीफ एग्जीक्यूटिव का कंपीटिंग बिजनेस और disclosure interest in a contract, क्योंकि दोनों में कोई ना कोई दूसरी कंपनी आती है जिसमें इस पार्टी का कोई ना कोई लेना देना होता है। तो स्टूडेंट डिफरेंशिएट क्लियरली समटाइम्स नहीं कर पाते, आपने एहतियात से इसको पढ़ना। कंपीटिंग बिजनेस में एंगेज नहीं होगा। इसमें याद है वो केस स्टडी हमने की थी, वो मुल्तान, उसका बच्चा था, क्या क्या नाम था उसका, इसका उसके स्पाउस ब्रोकर थी स्टॉक एक्सचेंज में और उसका बेटा मुल्तान में कोई बिजनेस कर रहा था, लेकिन वो बेटा मेजर था, माइनर नहीं था। वो कौन से, क्या नाम था उसका, नाम आ जाए तो केस स्टडी लिंक हो जाए। बशीर नहीं था, बशीर नहीं, गुल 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 मेहर गुल मेहर गुल मेहर वाली केस गुल मेहर। Appointment and tenure quickly. First chief executive की अपॉइंटमेंट कौन करेगा?
Subscriber of memorandum.
कब तक?
First AGM.
Are shorter period. ये वो फर्क है जो चीफ एग्जीक्यूटिव और डायरेक्टर का था। सबसीक्वेंट चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंटमेंट कौन करेगा? Within 14 days of election. Tenure क्या होगा?
Three year.
Three years और शॉर्टर पीरियड।
और और
और शॉर्टर पीरियड। कैजुअल वैकेंसी
फिर करेंगे डायरेक्टर फोर्टीन डेज।
कितने अरसे में? ठीक है, और जब तक नया चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंट नहीं होता, पुराना चीफ एग्जीक्यूटिव अगर रिटायर हो भी गया है, काम कर, ये उसको खसूसी एक पावर दी है।
तब भी उसे
हाँ, ये आई कैप की केस स्टडी के लिए अहम, बहुत दफा आई कैप ने पूछा, very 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 important. Chief executive का रिमूव, हालांकि है सिंपल, लेकिन मैं कुछ कंसेप्ट ऐसे सिंपल आई कैप पूछ रहा है बार बार, कोई बात नहीं, पूछी जाए, हमें क्या। चीफ एग्जीक्यूटिव रिमूवल हो सकती है, कैसे होगी?
यस सर। Three four majority total number of director.
of directors या स्पेशल रेजोल्यूशन। इसका क्या मतलब है? इरिस्पेक्टिव ऑफ एग्रीमेंट और आर्टिकल्स।
अगर
अगर एग्रीमेंट और आर्टिकल्स में चाहे पक्का क्यों ना किया हो चीफ एग्जीक्यूटिव को, तो मैं तीन साल से पहले नहीं निकालेंगे, फिर भी निकाल सकते हैं। ठीक। और अदर ऑफिशियल्स आपको होता है ना, चेयरमैन ऑफ बोर्ड अपॉइंट कौन करेगा? Directors within 14 days.
Fourteen days
Roles and responsibilities कौन डिसाइड करेगा? चेयरमैन के।
बोर्ड
बोर्ड। इसका सबसे अहम काम क्या होता है?
सर ये वो रिपोर्ट साइन करता है,
रिपोर्ट कराता है चेयरमैन।
चेयरमैन रिव्यू रिपोर्ट, जो कि बेसिकली किसको रिव्यू कर रहा होता है?
डायरेक्टर को करता है, ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका है।
डायरेक्टर्स की परफॉर्मेंस पूरे साल की, उसके ऊपर कमेंट करता है। अदर सोल एजेंट अपॉइंट हो सकता है? नॉर्मली नहीं, अप्रूवल ऑफ कमीशन के साथ। कंपनी सेक्रेटरी रिक्वायर्ड है पब्लिक कंपनी के लिए, शेयर रजिस्ट्रार रिक्वायर्ड है लिस्टेड कंपनीज के लिए। सोल एजेंट पता है ना? ठीक है, नहीं, हाँ बिल्कुल, सोल परचेज सेल एजेंट वो नॉर्मली अगर कोई कंपनी पाकिस्तान में सोल एजेंट को अपॉइंट करना चाहती है तो उसे कमीशन की अप्रूवल लेना पड़ेगा।
उसमें भी सर वो थी सेक्शन।
सर इसमें केस स्टडी आ सकती है?
कि इसमें केस स्टडी नॉर्मली नहीं आती, अदर ऑफिशियल्स में नहीं।
रिप्रोडक्ट
हाँ जी, अदर ऑफिशियल्स में नॉर्मली नहीं आती। एक दफ़ा उसने केस स्टडी का हिस्सा बना के चेयरमैन की अपॉइंटमेंट के बारे में पूछा था, उसमें सिर्फ एक क्वेश्चन, उसके तीन चार पार्ट थे, शायद वो आपका बुक के एंड पे दिया भी हुआ है,
इसी दफा आया वो तो।
ठीक है, उसमें वो स्ट्रक्चर बना के कुछ पूछा था उसने। हाँ जी, तो सिर्फ एक पॉइंट उसका ऐसा था जो केस स्टडी बेस्ड था, आपने अंदाजा उसको बताना था, लेकिन वो भी जैस-, जिस तरह है ना कि केस स्टडी स्टाइल की इंफॉर्मेशन होती है, एंड में जाके जवाब रिप्रोडक्शन वाले देना होता है, तो वो उस स्टाइल में था। इसमें से नॉर्मली केस स्टडी नहीं आती। हाँ, चीफ एग्जीक्यूटिव वाले में से आती है, डायरेक्टर्स वाले में से आती है।
क्लियर? ये थी हमारी रिवीजन। अब अच्छा, पहले चीज तो मुझे ये बताइए, माइंड मैप जो आपके साथ शेयर किया है इसमें आपको कोई ऊंच नीच, कोई गड़बड़, कोई एरर, ओमिशन, कोई चीज नजर आई हो तो बता दें, ताकि आने वाले जो आपके जूनियर्स हैं उनके लिए आसानी हो सके। कितने स्टूडेंट्स ने माइंड मैप को पढ़ा है? चलें, तो ये आपको कंप्लीट कंसेप्ट्स हैं, अहम कंसेप्ट सारे कंप्लीट है, कोई रह तो नहीं गया, कोई गलती?
यस कंप्लीट है। यस। नहीं सर, गलती तो
ऐसे ना करें यार, कुछ ना कुछ गलती तो निकाल दिया, मुझे भी एहसास हो गया कुछ पढ़ा आपने।
जनरल नोटिस के जो अ, लिखा हुआ है ना वहाँ पे लिखा हुआ है expires at the end of financial year और fresh notice given in the last month.
हाँ जी,
तो
यानी अगर फाइनेंशियल ईयर जनरल नोटिस की एक्सपायरी डेट क्या होती है, जिस फाइनेंशियल ईयर के एंड तक, अगर कंपनी का ईयर एंड थर्टी जून, तो आपने जो नोटिस दिया होगा ना, चाहे पूरे साल में जब भी दे, वो 30 जून को खत्म हो जाएगा,
डिस्क्लोजर जो हम लोगों ने दिया वो खत्म हो
हो, हो वो खत्म होगा। अब अगले साल के लिए फ्रेश नोटिस देना पड़ेगा, और वो कब देंगे आप? जून के महीने में, आखिरी, मतलब आखिरी दिनों में, जब साल खत्म होने वाला होगा उससे पहले आखिरी दिन। अच्छा, ये अब चैप्टर 3 में कुछ एमसीक्यूज और क्वेश्चंस, चलिए आपने जो मुझे हाईलाइट करवाए हैं वो मैं डिस्कस कर रहा हूं।
यस सर,
एक आपने कहा था 22,
सेवनटीन था sir.
Sunstone Limited 22. Sunstone Limited is a public company with 9 directors, 9 को अंडरलाइन करें, with paid up capital of 40 million, face value of 100 each, इसको अंडरलाइन करें, 40 million, face value of 100 each। जो नंबर्स होते हैं ना वो अहम होते हैं हमारे लिए। आप तो ऐसे काउंटिंग के स्टूडेंट हैं, नंबर में तो आप खुश हो जाते होंगे। Khurram and Asim were elected as director in the recent election by securing 400 and 300 votes respectively. However, subsequently both of them resigned. Khurram और आसिम के वोट थे 4 लाख और 3 लाख, बाकियों के शायद इससे ज्यादा होंगे, ठीक है इनके, लेकिन दोनों ने रिजाइन कर दिया। कैजुअल वैकेंसी राइज हो गई,
Yes sir.
Casual vacancy rise हो गई। अच्छा, अब क्या करना चाहते हैं? Nasir was appointed to fill casual vacancy, यानी 9 थे अब 7 रह गए, लेकिन नासिर को अपॉइंट कर दिया गया, यानी अब 8 हो गए। While Asim position is still vacant. कहानी से पहले शुरू हुए थे 9, अब कितने रह गए?
सात।
सात आठ।
8।
आठ।
कैजुअल वैकेंसी भी तो फिल हो गई,
यस सर, एक ही फील्ड।
हाँ एक ही है, एक ही।
8। Board is not satisfied with Nasir performance, कह रहे वो गलत बंदा अपॉइंट कर दिया, wish to replace him with Saim. A resolution has been moved in general meeting to remove Nasir from his position. Nasir will be able to secure his position if number of votes casted against the resolution equal to or exceeds. क्या मिनिमम जो हासिल किए थे, यानी 300,000।
नो सर, गलत है।
गलत, 300,000 का रूल उसके लिए जो इलेक्टेड डायरेक्टर हो।
नो सर,
इलेक्टेड है। Yes sir.
नासिर इलेक्टेड डायरेक्टर नहीं है, नासिर उस कैटेगरी में है, first director, casual vacancy और अनअपोज्ड डायरेक्टर वाली कैटेगरी में। इसके लिए रूल डिफरेंट है, इसके लिए तो फार्मूला है।
Yes sir.
फार्मूला मुझे बताएंगे भाई, क्या फार्मूला है?
सर एजीएम
कितने वोट्स चाहिए?
एजीएम वाली
Is equal to
share share
number of shares in company total multiplied by
total multiply by number of directors in AGM.
number of director in AGM
AGM divided by number of directors
For being time.
for for the time being ऊपर आता है कि नीचे आता है?
नीचे आता है।
ये पक्की बात है। चले नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? अब कहें फोर्टी मिलियन,
40 मिलियन तो पेड अप
फोर्टी मिलियन तो पेड अप कैपिटल है। नंबर, हाँ जी, ये बताया था ना शेयर वाले टॉपिक में शेयर और शेयर कैपिटल का फर्क, इस एमसीक्यू को सॉल्व करने के लिए बताया था। इस तरह के, इस तरह के क्वेश्चन में ये कंसेप्ट यूज होता है। कितने शेयर? चार लाख मल्टीप्लाई बाय कितना? नाइन डिवाइडेड बाय कितना जवाब आया?
9 8
Four lakh fifty thousand.
So, करें ऑप्शन ये है कोई? ए ऑप्शन फोर फिफ्टी थाउजेंड, ये करेक्ट हो गई। ओके भी समझ आ गई कैसे कैलकुलेशन हुई?
Yes sir.
फिर आपने कहा twenty four, Election of directors of, uh, Rhinestone Limited RL having share capital of rupees 4 million, face value of rupees 10 each, was held on 5 March 2021, in which 7 directors were elected. 7 को अंडरलाइन करें, डेट भी 5 मार्च को इलेक्शन हुआ। 4 million having face value 10 each, ये भी कर दें। Yasir, Samia and Noreen, the shareholders of RL, are of the opinion that the election were not held fairly and material irregularity were noted. They intend to apply to court for re-election. Shareholders will be eligible to file their application if they hold at least कितना, कितनी दफा पढ़ते हैं? टेन थर्टी डेज और आगे दूसरी कंडीशन भी थी
10%
Ten percent.
Ten percent. Ten percent share holding कितनी बनती है? कितने शेयर, उसने शेयर पूछा कितने शेयर बनते हैं? टेन परसेंट।
40,000.
फोर मिलियन को डिवाइड करें टेन से, टोटल नंबर ऑफ शेयर आएंगे चार लाख। चार लाख का टेन परसेंट कितना होगा? फोर्टी थाउजेंड। फोर्टी थाउजेंड। और पांच मार्च है तो तीस दिन कब बनेंगे? तकरीबन चार अप्रैल तक। चार अप्रैल तक,
फोर्टी थाउजेंड में ऐसे ऑप्शन भी एक है।
हाँ जी, चार अप्रैल तक बनेंगे। तो ऑप्शन कौन सी सेलेक्ट करेंगे? ए, ए भाई डन हो गया।
Yes sir.
और एमसीक्यूज में तो कोई नहीं था। और आपने मुझे कहा था क्वेश्चन कौन सा?
Sir एक एमसीक्यू नंबर 17 था सर।
सेवनटीन था। हाँ, इसमें, इसमें वो चार पार्टनर्स थे, टोटल सात डायरेक्टर्स थे, तो मेजोरिटी ये डिस्कस किया हुआ है।
ठीक हो गया।
उसमें आया था।
वो चा, चार, हाँ, इसमें मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स इन्वॉल्व है, इसीलिए इसका जनरल मीटिंग में अप्रूवल होगी।
यस सर, ठीक हो गया।
अच्छा, ये इसमें रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन में कौन सा आपने कहा था?
एटीन था।
केस स्टडी में था
केस स्टडी एट था पहले।
18, 8, सॉरी 8। Munafa Limited is engaged in the business of leasing vehicles to corporate customer. Board of Directors of ML is considering to authorize one of its director, Mr. Farigh, to enter into contact with Mrs. Laika, the managing director of Tez Raftar Limited. यानी इधर का डायरेक्टर है और उधर के डायरेक्टर से कह रहा है for the purchase of 6 delivery vans, 6 delivery van. यहाँ तक सिचुएशन सारी नॉर्मल है, ऐसे होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस कहानी में कहां से आया? Mrs Laika is also the wife of Mister Farigh. इसका मतलब यह है क्या डायरेक्टर का इंटरेस्ट है, इसको डिस्क्लोज करना है, पहले से है तो बिल्कुल डिस्क्लोज करें। पूछ क्या रहा है? Under the previous company that analyse the above, analyse the above situation का मतलब क्या बताओ, किस चैप्टर में से किस कंसेप्ट में से है? तो ये डायरेक्टर्स के डिस्क्लोजर ऑफ इंटरेस्ट से रिलेटेड है, क्योंकि डायरेक्टर इंटरेस्टेड है। कैसे इंटरेस्टेड है? Spouse.
General notice देंगे।
And advise Mister Farigh about his responsibility towards the company. Mister Farigh की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक, इसको डिस्क्लोज करे। अब डिस्क्लोज दो तरीकों से कर सकता है, एक स्पेसिफिक नोटिस भी दे सकता है, जनरल भी। और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिखनी है कि डिस्कशन में पार्टिसिपेट ना करे, और ये भी लिखनी चाहिए हमें
वोट नहीं करता।
फॉरेन के लिए अकाउंट
बिल्कुल। इस 8 के अलावा कौन सा क्वेश्चन था? 18, sponsors of a company intends to transfer 500 shares and appoint his son of 10 year age as director. वो कहता है एक बंदा अपने 10 साल के बच्चे को शेयर होल्डर भी ट्रांसफर कर सकता है, डायरेक्टर भी बनाना चाहता है। एक काम कर सकता है, एक नहीं कर सकता। शेयर होल्डर बन सकता है, डायरेक्टर नहीं बना। डायरेक्टर डिस्क्वालिफिकेशन में था, माइनर नहीं है। लास्ट आपने कहा 22,
उसके बाद
22। Hyper Private Limited has 2 shareholders. All the directors of company are nominees of these two shareholders. ठीक है, पहला है WCL, number of shares 8 million, nominee directors 5। फिर Furqan, number of shares 3.96 million, nominee directors 3, including chief executive. अच्छा, WCL यानी जो कंपनी है is presently considering to appoint one of its directors. वो कहती है भाई फुरकान का डायरेक्ट चीफ एग्जीक्यूटिव फुरकान ने किया हुआ है, हम क्यों ना करें, हमारे पास ज्यादा नॉमिनी, अ, शेयर होल्डिंग है, डायरेक्टर्स भी हमारे ज्यादा है, और वो चाह रहे हैं रिप्लेस द एग्जिस्टिंग, वो एग्जिस्टिंग चीफ एग्जीक्यूटिव को रिप्लेस करके अपने बंदे को अपॉइंट करना चाहते हैं। क्या कर सकते हैं?
यस सर, कर सकते।
कर सकते हैं।
Three fourth
नहीं कर सकते।
रिमूव नहीं कर सकते। क्या exist W C L existing chief executive, existing chief, ये रिमूवल ऑफ चीफ एग्जीक्यूटिव का केस है। थ्री फोर्थ शेयर होल्डर्स या
special
थ्री फोर्थ मेजोरिटी या special resolution, three fourth majority of directors, yes.
yes sir.
तो ये पूरी होगी।
क्या इनके पास three fourth majority of directors है? यही नहीं है, नहीं है। टोटल डायरेक्टर्स आठ हैं, थ्री फोर्थ मेजोरिटी बनती है छह है, इनका पांच है।
Yes sir.
तो डायरेक्टर के थ्रू चीफ एग्जीक्यूटिव रिमूव नहीं हो सकता, शेयर होल्डिंग के थ्रू हो सकता है।
लेकिन सर उसमें फुरकान में तो चीफ एग्जीक्यूटिव भी बीच में आ गया।
सर फुरकान का भी तो एक चीफ
हाँ
तो वो डायरेक्टर भी है, चीफ भी डायरेक्टर दोनों।
एग्जीक्यूटिव है।
हाँ, नहीं, वो डायरेक्टर भी चीफ एग्जीक्यूटिव, इसमें से एक ऐसा डायरेक्टर है जो चीफ एग्जीक्यूटिव भी है।
Chief executive
हाँ तो सात बने।
हाँ तो फिर सात सात बने ना, डायरेक्टर तो सात है।
कैसे?
नहीं नहीं, वो डायरेक्टर भी है, चीफ एग्जीक्यूटिव भी है।
Yes sir.
उसने लिखा है nominee directors including chief executive.
Yes sir.
ठीक है, ठीक है,
ये ट्विस्ट नहीं था, ये इसने बिला वजह ट्विस्ट क्रिएट किया। ट्विस्ट सिंपल था, आठ में से आठ डायरेक्टर है, चीफ एग्जीक्यूटिव मूव करना छह चाहिए, जो कि डब्ल्यूसीएल के पास नहीं है।
छः।
स्पेशल रेजोल्यूशन पास करने के लिए थ्री फोर्थ मेजोरिटी चाहिए, जो थ्री फोर्थ बनती है तीन तीन नौ मिलियन, डब्ल्यूसीएल के पास नौ मिलियन शेयर्स होने चाहिए, जो नहीं है। इसका मतलब स्पेशल रेजोल्यूशन भी पास, तो ये रिमूव नहीं हो सकता।
नहीं
चलिए ये यहाँ पे करते हैं आज का लेक्चर क्लोज। बाकी अगर मजीद आपका क्वेश्चन है वो नेक्स्ट लेक्चर में। अच्छा, कल अब आपका होगा टेस्ट, और टेस्ट किसका है?
चैप्टर थ्री का।
चैप्टर थ्री का, ठीक है। और टेस्ट आपने देना, भाई बड़ी मेहनत से वो आपका टेस्ट चेक करते हैं, फीडबैक भी शेयर करते हैं।
यस यस सर।
कल टेस्ट से पहले वो फीडबैक आप प्रीवियस टेस्ट का फीडबैक। आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।
वो टेस्ट।